आपका स्वागत है मेरे चैनल वभीता की रसोई में आज ही रेसिपी है आपलेट की सब्सब्स चलो फ्रेंस सुरू करते हैं फ्रेंस मैंने यह चे अंडे लिए आज मैं आपलेट की रेसिपी बनाऊंगी इससे पहले में तोड लेती हूं क्याता है के बजाए है कि पर बाल रहर में तोडो लेगाए अंड़ों आज बो तोड दोंगी आज में आजिए हमाई है झाल खॡ़ई लुब सबबता है कृपऌर समय है कि रिभा गर संय कि शिंग कष़बन dad क्ष़णा लग गल मैं एल और उग कि यह झाल झाल में यहां सारे अंडो के तोल लिया में यहां एक चुटकी नमक डाल रहे हूँ फोड़ी सी नमक फोड़ी सी हल्दी नमक में डाल रहे हैं कटा हुआ हरी मिर्च एक चुटी किंग मसाला किचन किंग में थोड़ी सी कटी भी हरी धन्य पत्ता डाल रहे हूँ मिक्स कर लेते हैं में प्याज दाल रहे हूँ कटावा एक कटावा प्याज झीतलई prints में अ पज़ थकिंग में शेक वर्णाम में प arbitraryल रहे हुआ है मिक्स कर लिया है चपमच से असानी से मिक्स हो जाती है मैंने या मसाला लिया है अगरा मसाला लन्या पाउडर अल्दी नमक स्वादा नुसर आये कि जाएं मैंने तीन कटावा प्याज लिया है धनिया पत्ता लिया है कि या पर मैंने टमाटा लिया है तीन कटावा और अंडे को अच्छे से लिक्स कर लिया है और यहां पर मैंने एक हैरी मिल्च लियू पर टीवी अगराई चड़ा दिया है गरम होने के लिए कड़ाई गरम हो गई है इसमें हम सरसो का तील डाल रहे है कि आइए अब्लेट बनाएंगे आइए अध्यक्राइए अध्यक्ते लिए गध्यक्ते लिए हैं है जो टेल गरम हो गया है अध्यक्ते लिए तालेंगे खेलेंगे अदेको हां पोल्ड करदेंगे जलेके सहे बढ़े आफिमेल हम अपगाना ग्हुंत्ती हो आपले लो कि बाले आपले आपले कर छो एंदे सोवते हैं। कि अब बन गया है अब इसे हम प्रेट में निकाल लेते हैं कि अमलेट बना लिया है निकाल ले हूँ अब इसे हम कट करेंगे तेल गरम हो गया है कि मैं हरी मेर्च डाल रहे हूं एक कटा हूँ कि अब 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 तेस पर्टा रहे हैं रहे हैं दो शेती है पर्ता रहे हैं गटाव प्यास प्यास हम भूंड लेंगे इसमें कटाव तमाटर डालेंगे तमाटर को हम भूंड बूंज लें गे इसमें इसमें लेक बागे चला है एक चमच शिल्वट्टे का मसाले को हम अच्छे से भूल लेंगे अच्छे में थोड़ा पानी डालेंगे दाकि मसाला ना चित के पड़ाई में है मैं अच्छे करी अच्छे चला कि तो जढ सुझ लूज में पाल जड़ब लग्याह जब सक्टर्ब है जब सक्टर्ब जब में मसाला ये भून चुका है अब हम पानी डाल रहे हैं एक के टोरी अब हम पानी रहे हैं थुका है अब बज़ को पीस पीस कर लिया है, यह ग्रेवी बन गई है, अब आमलेट डालेंगे अब इसमें ग्रेवी में, पीस करता सच्छनाइः यह जग सब शेंगे ऑंच। दिघकाशशड़र पॉबक्सादाब आमलेट नग्रेवी में, जिएकाशब इसमें दोफने उखेंगे, नग्रेवी है अब आमलेट, इसमें डिती हैं गीस को लोगे हैं, इसमें खिर नग्रेवार आमलेट और आमलेट अब हम इसमें धनिया पता दा लेंगे अब हम निपता आए देखिए हैं एक सेकेंड के लिए ढग देंगे अब से हम अब देख सकते हो सबजी बन गई है हमारी हमें प्लेट में निकाल के दिखाती हूं कि कैसा बना है फ्रेंज अंडे की रेशिप फ्रेंज ओमलेट की रेशिपी बनकर त्यार है अगर आप सबको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए फिर आप मिलते हैं अगले रेशिपी के साथ थैंक यू